मुझा जाए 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 बहुत शुक्रिया नदीम फर्रुग सहाब का संजे बाटी सहाब का आज के हमारे सेशन के कोडिनेटर हाश्रम लॉमानी सहाब का आए चार मिस्रों से अपनी बात की शुरुआत करता हूँ कि कुछ न कुछ खोट यकीनन है चरागों में कहीं कुछ न कुछ कुछ खोट यकीनन है चरागों में कहीं परवरिश्टीर की पाती है उजालों में कहीं और दिलों से मंदिरों मस्जित के मिटातों जगडे मुल्क बरबाद नहो जाए फसादों में कहीं क्या अच्छा पैगाम पिर पढ़ो पिर पढ़ो कुछ न कुछ खोट यकीनन है चरागों में कहीं परवरिश्टीर की पाती है उजालों में कहीं और दिलों से मंदिरों मस्जित के मिटातों जगडे मुल्क तकसीम नहो जाए फसादों में कहीं और आजरीन इक गजल का एक मतला एक शेर युवर्ट क्या है के जमाने भर की खुशी अपने पास रहने दे अपने पास रहने दे ए मेरे दोस्त मुझे गमशनास रहने दे और नकरदे शोके अमीरी तुझे ये बेसाया नकरदे शोके अमीरी तुझे ये बेसाया नचोड जोपडी महलों की आस रहने दे और फराजे दार पे चढ़जा हसी लुटाता हुआ नबे जमीर से करिल तमास रहने दे और चमकता पैरहन अच्छा नहीं है मांगे का बदन पे अपना ही सादा लिबास रहने दे और अभी तू प्यार में डूबी हुई गजल मत छेड़ अभी तू प्यार में डूबी हुई गजल मत छेड़ अभी है दिल मेरा जोहर उदास रहने दे अभी है दिल मेरा जोहर उदास रहने दे और अभी हुई गजल का एक मतला एक शेयर यूवर्स किया है कि कोई कैसी भी महफिल हो उस्मान भाई जी शादे आली कोई कैसी भी महफिल हो मगर अच्छी नहीं लगती कोई कैसी भी महफिल हो मगर अच्छी नहीं लगती तुम्हारे बिन मुझे ये जिन्दगी अच्छी नहीं लगती मेरे बहुत अजीज दो दिलिशादा आप उली साब तश्रीप रखते हैं मुलज़ा प्रमाई निशाद भाई कोई कैसी भी महफिल हो मगर अच्छी नहीं लगती तुम्हारे बिन मुझे ये जिन्दगी अच्छी नहीं लगती और मेरे माबाप को जो हर सहारे की जरूरत है मुझे परदेश में अब नोकरी अच्छी नहीं लगती। मेरे माबाप को जो हर सहारे की जरूरत है मुझे परदेश में अब नोकरी अच्छी नहीं लगती। और मुलाइज़ा फरमाएं के मैं वो रोशन दिया हूँ मैं वो रोशन दिया हूँ जिसकी फित्रत है जियाबारी वाबाई शेर सुएगा मैं वेरोशन दिया हूँ जिसकी फित्रत है जियाबारी मुझे दुश्मन के घर भी तीरगी अच्छी नहीं लगती मुझे दुश्मन के घर भी तीरगी अच्छी नहीं लगती और अजिम लाहज़ा करें कि जे इरशाद आलिवां उनके सितम ना उनकी जफाओं को देखकर उनके सितम ना उनकी जफाओं को देखकर मैं रो रहा हूं अपनी खताओं को देखकर उनके सितम ना उनकी जफाओं को देखकर मैं रो रहा हूं अपनी खताओं को देखकर और दुश्मन भी दोस्ती की अदाओं में ढल गए मेरा खुलूस मेरी वफाओं को देखकर और मुलाहिज़ा करें कि जोके हवा के मस्त हैं पुरकैफ है फजा जोके हवा के मस्त हैं पुरकैफ है फजा जाने वफा ये तेरी अदाओं को देखकर और शेर मुलाइजा करें कि बरसी हैं वहीं फिर जहां दर्या थे मोजिजन बरसी हैं वहीं फिर जहां दर्या थे मोजिजन प्यासी जमीन रोई घटाओं को देखकर प्यासी जमीन रोई घटाओं को देखकर बरसी हैं वहीं फिर सेलाब अश्का मजलूम और बेकसों की चिताओं को देख कर मजलूम और बेकसों की चिताओं को देख कर और खारी असनेंदिन के सहाब बड़े भाई तश्रीफ रखते हैं एक मतला एक शेर की अजाज़त और चाहते हुए कि किस्मत के निराले ही दस्तूर नजर आए और सब किसमत के निराले ही दस्तूर नजर आए साया भी मेरा मुझसे मस्तूर नजर आए साया भी मेरा मुझसे मस्तूर नजर आए और जब वक्त पड़ा मुझपर देखा है इनाखोंने जब वक्त पड़ा मुझपर जब वक्त पढ़ा मुझ पर देखा है इनाकों ने अपने जिनें समझे थे वो दूर नजर आए और शेर मुलाइज़ा फरमाएं फिर अपनी जगा लूँगा के जो लोग लिबासों से जो लोग लिबासों से लगते थे बड़े जाहिद जो लोग लिबासों से लगते थे बड़े जाहिद इमान की पूछो तो बे नूर नजर आए शुक्राइब आख वाख